प्रश्चिकाल डारेक्ट विद दिनेश में आपका स्वागत है हमारे साथ आज डारेक्ट विद दिनेश में है सिकंदर सिंग मलुका जो की शिरोमनी अकाली दल के वरश नीता है और पंजाब सरकार में पंचायत और ग्रामिन विकास मंत्री है मलुका जी सचेकाल आपका बहुत-बहुत स्वागत है डारेक्ट विद दिनेश में जी मीरिया में मलुका जी आज खुश तो बहुत होंगे आप मालोका जी आम आदमी पार्टी के दिल्ली दर्वार ने जो शिरुमनी अकाली दल मुख्य मंत्री चाहते थे वो आपका काम उन्होंने कर दिया आपकी जो मांग थी वो पूरी कर दी उन्होंने बिल्कुल बेखो सीता ने कोई मांग ना तो कीती है सीता पहला तो यहीं गल कहेंदे सी द्रेश जी के पार्टी बहुता लबा समझ चलेगी नी क्योंकि पार्टियां दे सूल हुंदे ने नीतियां हुंदियां ने बे सूले लोकां दा एक कट सी गा जिड़ा लगदा सी के बहुता चर चलेगा नी पर सानू आए सी कि जिदो सारी हैं टेक्टा वंड़न गे ओधो जादे बड़ा तमासा होएगा पर यह तो समय तो पहल पार्टियां बे सारी हुँदू कि आपको लगता है कि जिस तरह से दो फार हो गाये हैं आम आदमी पंजाब एकाई जो है आम आदमी पार्टी की उसका फाइदा आपको मिलेगा शिरुमनी अकालीदल को बिखो ऐसी ता द्रेह जी पहला तो यह कहने है कि साड़ा जड़ा चोन आसी पंजाव दे विछ चमन्स शाम्ती आदमने जड़ा शका काइटी विद्रेश眦 लड़नी है यह कैने है यह गल बिलुकुल ठीक है कि जिस पनजाव दे विछ दोपार्टी सिस्टमी रहिए जो सरक ले आजान देने, दो जान तेने, नमे आजान देने, फिर वो सिधी अपोजिशन में जान दी वजाए, वंडी जान दी ये बूट. यह पिछली बार मनपीद्वे होया सी, सो इस करके जिननी जादे लोग का उन गे मरांदे बिच जिननी जादे बोट बंडी जाएगी सरकार में उता फैदा तक उबरती गला वाश होएगा जी लेकिन मौलुका जी सरदार सुच्छा सिंग छोटेपूर के साथ ये कहा जा कि तमाम लोग हैं तमाम ये कहा जाएगी 13 जोनल जो उनके वलेंटियर्ज हैं उनमें 13 में से 7 वलेंटियर्ज जो हैं सुच्छा सिंग छोटेपूर के साथ हैं तो आपको नहीं लगता कि एक बड़ा तब का आम आदमी पार्टी में वलेंटियर्ज का भी और उनके साथ जो लोग जुड़े हैं जनता जुड़ी है उसका फाइदा जो है वो सुच्छा सिंग छ उदर ती गला यह पहला जिदो दो मेंबर पार्लिमेट हो इस लोग का ने सुच्छा शेह देना मेंबर पार्लिमेट दा एकसूर होएगा जी ओन जिदों सुच्छा सिंग छोटेपूर जीदा कोई कुछ नहीं है गासी पार्टी लिए उन्हें कम किता है तेन साल पिछले दबके कम कीता है जो कोई दोर या नहीं है जी जी वो दा कसूर कोई है नहीं से उन्हें कोई घलती है जी कीती नहीं जी दे करके उन्हों एड़ी वड़ी सजा दिती है महलुका जी आप भी मानते हैं कि सुचा सिंग झोटएपूर ने जो है वो आम आदमी पार्टी के लिए पंजाब में काम किया ग्राउंट पे काम किया और लोग उनको मानते हैं नहीं मैं तो पहले ही किया कि उन्हें तिन साल पार्टी ली काफी कम कीता है। इस करके लोकां दी हमदर्दी होगी के दिना तका कीता है, बेगना ही कीती है। इक जड़े को सिखी दे सुवाल आए। सरदार सुचा सेंग छोटे पूर ने सिखी वारे जो गला कीती हैं, तसर होया भी जए गल कीती है दिली दी लीडरिशिप ने हैं, फिर ता पंजाब दे लोकां दी बेजती ही आई गला है, सिखी दे खलाप है, पार्टी पंजाबियां दे खलाप है, ते छोटे पूर ने बहुत वड़ी जाती होई है। जो पंजाब दे लोकां दे मांची कि ते यह होदा है, कि किसे बंदे ना जाती हुई है, फिर पुदरती गाला है कि हमदर्दी होदे वलवाज जान दी है, सो हमदर्दी सरदार सुच्चा सिंग छोटे पर वल आप दे बिचो काफी बदी है, मैं अधन सहमत है। मलोका जी आपको लगता है कि सिक मर्यादाओं का जिस तरह का आरोब सरदार सुच्चा सिंग छोटे पुर ने दिल्ली दरबार के नेताओं के उपर लगाया है आम आदमी पार्टी के, आपको लगता है कि कहीं ना कहीं सिक मर्यादाओं का ख्याल नहीं रखा गया इन नेता पंजाब नहीं ना लोकां दा कदे तालक द्रेह जी रहा नी जेड़े बंदे दिलियों सारे पेजे थे उना दा तालक कदे पंजाब नहीं सो सिख मर जादा ना जे समझ दे हुंदे नाता है हर्मंदर साफ जड़ी के पिवितर जगया जिनू सारे लोक मंदे ने ओते चाडू दे लोकां बारे जा सिखी बारे जाए इने जानने जेड़े पंजाब दिया प्राप्रावनू बिल्कुल ही नहीं जान दे ते एक्खा मीच के एकाम दबी आए जिदर रिजाल्ट आपने सामने आ गया हो जे नवजोत सिंग सिद्धू पर्गट सिंग और बैंस ब्रदर्स बी चौता फ्रेंट बनाने जा रहे हैं जिसका क्योंनों ने ऐलान कर दिया है आप को नुक्सान होगा इसका वेल्कम कर दें हैं सिता जी जी ना होर फरांटे के बने हैं शो होड़ी ज़े में चुछ जन्धाव फैदा इश्रोमनी काली दलते पार्ती जन्ता पार्टी दी मुझूदा सरकार मों होएगा जो चंगी गला बेख दे अगए जाकि की कर दे ने पर इक कταलब जरूर है खेढ़ दे मदान दे विछ कामजाब होना वड़ी गलbrand हुंदी हैhst ने वड़ी करी आदा है। सदूर वी क्रेक्ट दे विच बड़े चंगे खडारी सथे संद सरदार परगर सिंग भी हाकी देविच बड़े टाप देख खडारी रहे बर स्यासासाद म्हें काफी ओखा हुँए बर अग्गे जाके बन दा है यह नहीं पर पर नहीं पहेसले ओंगे कोई मुरे लेंड लेक है जितने फ्रंट जो हैं पंजाब में बनेंगे 2017 के लिए उसका फाइदा शिरोमनी अकाली दल बीजीपी गड़ जोड को होगा दनेह जी क्योंकि इसी पिंडा चो रहने है मेरी 45 साल दी जिन्दगी स्यास देविच होगी मैं शोटी उमर देविची स्यास देविच आगया सी पिंड़ दी सरपांची तो मैं अपना जिन्दगी शुरू कीती है इस करके सानू फीड़ दी हर गलता पता है ये ठीक है कि कि ये ना मजबूत है आखी ऑपना वेच कोई साडह धिल्यों वर्कर हालता है लोकाइगी साड़ इस करके मैं पूरा हंड़र प्रेसेंटी पर उसा है कि जदिन्द वाली सरकार हो काली दल वीजे पीडी होएगा मलुका जी आपने गाउं की बात की पिंड की आपको लगता है कि जिस तरह से आप दावा करते हैं आपकी सरकार जो है कहती है कि हमने शेहरों में सड़के बनाईी रोड्स बनाएं यह तक दावा किया जाता है और कहा जाता है कि बड़ी अच्छी सड़के बनाई आपको लगत जी मलुका जी आपने कहा कि पिंड गाउं में जो है लोग आपके साथ हैं लोग शिरोमनी अकालीदल बीजेबी गड़जोड को समर्थन कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि गाउं में काम हुआ है विकास का काम हुआ है लेकिन गाउं वासी और जो गाउं से जो लोग है जनता है वो यह कहती हैं कि जो गाउं की सडके हैं भले ही शहर में सडके पक्की हुई होगी कहीं कहीं लेकिन गाउं की सरके अभी भी कच्ची हैं, पक्की नहीं हुए हैं पंजाब इक ऐसा सूबाई जी देचे हरेक पिंड़ ची कटो गड़ चार सडकां ता जान दिया ने कई पिंड़ां देविच आठट सडकां भी चारे रहां देविच जान दिया ने मैं मन्दा कि पिछले समझ कुछ लेंक रोड सान जो पिंड़ां दिया ओर टुटियां होन दिया चारे अगले दो तेन मीना दे विच पंजाब दिया ने 90% सरकांज़िया लिंक रोड ने बिलकुल नमिया बन जाने गया